इसराइल से यूद में गाजा की जमीन पिछले 10 महीनों में बंजर बन चुकी है अब यहां खंडर है सनाटा है गोलियों और बम की वाजों की गूंज है भारी भरकम अबादी से लैस एक शेर अब मलबे से लेकर शम्शान बन गया है ऐसी है शंका है कि अभी भी गाजा की इसराइल अपने मनसूबों के पूरा होने तक गाजा में हमले कर रहा है तो वहीं गाजा में हमास समूग की घहराई इतनी ज़्यादा है कि इसराइल के लिए उसे जड़ से खतम करना नाक का सवाल बन गया है तबाह हो चुके गाजा में अब हमास लड़ाके और इसराइली फोज ही मलबो की योट लिए एक दूसरे पर हमला वर है खंधर हिमारतों में अपना आस्थाई ठिकाना बना चुके हमास लड़ाके चुन-चुन कर इसराइली बलों को शिकार बना रहे हैं इस्राइली सैनिक ही नहीं बलकि उनके सैने साजो समान भी लडाकों की हिट लिस्ट में शुमार है लडाके चिपकर इस्राइली सैनिकों को अपने रडार में आने के बाद सीधे सटिक हमले में डेर कर देते हैं वहीं घात लगाए बैठे लड़ाके इस्राइली फोश पर अचानक से गोलियों की बोचार कर मार गिराते हैं हाली में मास ने अपने हमले का एक फोटेज जारी किया है इसमें दो लड़ाके टूटी फूटी मारतों में छीपे दिखते हैं जो बाहर की और जहांक कर इस्राइली मरकवा टेंक पर हमला करने की रणीती बनाते हैं इसके बाद दोनो लड़ाके अपने कंदे पर रोकेट लॉंचर को रखते हैं फिर संक्री गली से गुजरने के और इशारा करते हैं इस दोरान वैं अपने आसपास भी नजर गुमा कर चारो और देखते हैं ताकि वैं इसराइली फोज का टार्गेट बन जाएं दरसल गाजा की खंडर बन चुकी खाली मारतों में कोन घात लगा कर बैठा है इसका अंदाजा कोई लगा नहीं सकता है इसके बाद दोनों लड़ाके बेहत सावजानी से और फुक फुक कर कदम रखते हुए टैंक के बेहत नस्दीक पहुँच जाते हैं इसके बाद एक लड़ाका पेड के पीछे तो दूसरा दिवार से छिप कर इसराइली टैंक पर निशाना लगाता है दो इसराइली टैंकों पर एक-एक कर वार करते हैं जिससे दोनों टैंक में जवर्दस ब्लास्ट हो जाता है वीडियो में देखा जा सकता है कि लड़ाकों का दोनों इसराइली टैंकों को उड़ाने के बाद खुशी का ठिकाना नहीं रहता है दोनों लड़ाके हमले के तुरंद बाद वापस खंडर इमारत में गुश जाते हैं अपने सठीक हमले के बाद सुरक्षित वापस लोटने से वे काफी खुश दिखते हैं दोनों लड़ाके हमला कर खुशी जाहिर करते हैं अक्सर गाजा में फिलिस्तिनी लड़ाके किसी इसराइली टैंक या सैनने लक्षे पर हमला करने पर चिलाते हैं कभी-कभी लड़ाके खुशी से उचल पड़ते हैं तो कभी-कभी कुरान की आयते पड़ते हैं मगर अलकसम और अलकुदस विग्रेट के लड़ाकों से जुड़े एक जोईन्ट ओपरेशन में एक लड़ाकू ने कुछ अलग किया उसे रहते हुए सुना गया समू ने बताया कि गाजा शेयर के पूर्व में शुजईया पड़ोस पर ये हमला किया गया ऐसा दावा है कि हमास लड़ाकों ने इसराइल के लगबग 30% टैंक बेड़े को नश्ट कर दिया है ऐसे में सवाल उठना लाजमी है कि इसराइल का सबसे खतरनाक मरकवा टैंक गाजा में आकर क्यों कमजोर पड़ गया है तो इसका जवाब ये है कि हमास लड़ाके शहरों की संक्री गलियों में छीपे होते हैं ऐसे में उन्हें निशाना बनाने के लिए मरकवा टैंक को इन तंग रास्तों से उकर गुजरना पड़ता है इस दोरान वे घात लगाकर किये जाने वाले हमलों में काफी कमजोर कड़ी बन जाते हैं मरकवा टैंक करीब से किये गए हमलों से खुद को बचा नहीं पाता है ऐसे में खंडर बन चुके गाजा में इस्राइली टैंक बेसर साबित हुए है झाल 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 झाल